नमस्कार भाईवर एमगरनू आज हम आपको बताने जा रहा हैं पत्ता गोभी और आलू की मिक्स टिकी अब इसमें उप्योग होने वाली जो बस्तु है वो मैं आपको बता रही हूं मैंने एक आलू लिया है उसको छोटा छोटा पीस बना लिया है और एक आधा छोटा पता गोभी लिया है उसको मैं छोटा छोटा काट ली हूं और मैं मसाला ली हूं मसाला में लहसुन लाल मिर्च काली मिर्च और जीरा का पेष्ट है और ये हल्दी पॉडर है ये नमक है और बेशन है 200 गराम और सर्सो का तेल है अब मैं आपको बताने जा रही हूं बनाने की बिधी देखिए अब हम ग्रैस स्टोब को अन करेंगे अब हम इस पर कराही चढ़ाएंगे रही पांच मेट में गरम हो जाएगा तब हम इसमें सर्सो का तेल डालेंगे जब तक हम क्या करते हैं कि हम मसाला स्यार कर लेते हैं इस बेशन में हम पता गोवी डालेंगे आलू डालेंगे हल्दी पॉडर अंदास से आधा चमच डालिए हल्दी पॉडर मिक्स मसाला हम रखे हैं वह हम डाल रहा है लाल मेच लासुन काली मेच और जीरा का पेष्ट नमक स्वादा अनुसार जितना आप नमक खाते होंगे मैंने दो बार आधा आधा चमच डाला है और अब इसको पानी से हम मिक्स कर लेंगे पानी इसमें ज्यादा नहीं पड़ता है थोड़ा थोड़ा कर पानी डालकर इसमें इसको मिक्स करना है देखिए मिक्स हो चली है इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे पूरा अच्छी तरह से थाकि बेशन कहीं सुखा न रह जाए जितना ही यह मिक्स होगा पकोड़ी उतना ही इसकी तिक्की अच्छी बनेगी अब देखिए कराही उधर गरम हो गया है अब हम उसमें सरसो का तेल डालेंगे हमें टिक्की छान नहीं है तो हम ज्यादा ही तेल डालेंगे इसमें अब दो मिनट वे तेल गरम हो जाएगा तब हम उसमें टिक्की बनाकर डालेंगे जब तक हम इसको और मिक्स कर लेते हैं देखिए अब तेल गरम हो गया है तेल से हलका हलका धुमा जैसा निकलने लगे तो समझे कि तेल मेरा गरम हो गया है अब इसे छोटी छोटी टिक्की बनाईए ऐसे ऐसे करने से अच्छी तरह पक जाती है इसलिए इसी तरह से इसमें डालेंगे अब तो आसा गयास के स्टेब को थोड़ा सभीरे कर दीजिए जिसे की अच्छी तरह पक जाएगी कि अच्छी तरह पक जाएगी देखिए अब 2-3 मिनट में थेल ज्यादा गरम था इसलिए 2-3 मिनट में टिक्की हो चलिया अब हम इसको उलट देंगे सारे टिक्की को अब हम उलट देंगे उलटने के बाद फिर हम 2-3 मिनट इसको ग्रैस पर ही छोड़ देंगे पत्ता गोबी और आलो की टिक्की बहुत ही टेस्टी होती है देखे एक तरफ हो गया है अब इसको उलट दिया है अब 2 मिनट के लिए छोड़ देंगे उसके बाद हम फिर चुला को बंद कर देंगे देखे अब 2-3 मिनट हो गया अब टिक्की बन कर तयार है देखे हम आपको उलट कर दिखा दे रहा है देखे इधर भी लगवक हो चली है तो अब टिक्की बन कर तयार है अब हम इसे बाहा निकाल देंगे तेल से सारे टिक्की को देखे सारा टिक्की लाल हो गया है दोनों तरफ से अब हम इसे निकालेंगे बाहा अब हम चला को बंद कर देते हैं और इस तेल को इसे बाहा निकाल देते हैं देखे मैंने सारे टिक्की को बाहा निकाल रही हूं बाहा निकालनी मैंने टिक्की देखे टिक्की बनकर तयार है आप इसे साम के नास्ता में भी इसका उप्योग कर सकते हैं चाई के साथ पत्ता गोबी और आलू की टिक्की बहुत ही टेस्टी लगती है देखे आप मसाला चाई के साथ भी इस टिक्की को खा सकते हैं मसाला चाई का वीडियो माने पहले अपलोड कर चुकी हूं आप उसे भी देख सकते हैं मेरा चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद नमस्कार कर दो है